Hey guys welcome back to my another video मैं हूं आपका दोस्त अरुण नागर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं यार Tata Nexon Creative Plus S variant हमारे सामने खड़ा है। सेकंड टॉप वेरिएंट है। creative वैसे सेकंड टॉप वेरिएंट है बट creative में आपका creative प्लस आ जाता है एंड अगर आपको sunroof चाहिए तो creative प्लस एस आ जाता है। तो ये हमारे सामने sunroof वाली खड़ी है Creative Plus S variant second top. Petrol and diesel दोनों में अवेलेबल है। सारी चीज़ें वीडियो के अंदर बात करेंगे तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रंट लुक की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके की यार फ्रंट लुक आती है। सेंटर में टाटा का लोगो आ जाता है एंड ये वाला स्ट्रैप आपको ग्लॉसी फिनिश के साथ देखने को मिलती है एंड टॉप एंड वेरिएंट में आप जाएंगे तो आपको इसमें कनेक्टेड डीआरएल्स मिल जाएंगी। ये वाला पार्ट डीआरएल है, टॉप एंड में ये पूरा कनेक्ट हो जाता है एक दूसरे से। हेडलैम्प्स की बात करें तो प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको मिलते हैं, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स आ जाते हैं एंड 360 कैमरा के लिए फ्रंट में कैमरा मिल जाता है जो कि आपको creative में नहीं मिलेगा, ये creative प्लस में आपको मिलते हैं ये सारे Feature. एंड बात करें इसके इंजन वगैरह की तो इसमें आप दो इंजन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, 1.2 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन जो हमारे सामने खड़ी है पेट्रोल के अंदर, एंड दूसरा इंजन ऑप्शन है 1.5 लीटर डीजल टर्बोचार्ज। बात करें पेट्रोल की तो इसमें आपको पावर मिलती है 120 पीएस की एंड टॉर्क मिलता है 170 न्यूटन मीटर का। वहीं डीजल की बात करें तो 110 पीएस की पावर के साथ 260 न्यूटन मीटर का टॉर्क ये गाड़ी प्रोवाइड करती है आपको, जो मेरे हिसाब से काफ़ी इनफ है। एंड पेट्रोल इंजन आपको थ्री सिलेंडर मिलता है, जबकि डीजल में वो आपको फोर सिलेंडर मिलेगा। माइलेज वगैरह की बात करें तो A R I seventeen point four four की ए आर आई क्लेम करती है पेट्रोल के अंदर। कस्टमर फीडबैक जो आते हैं यार चौदह, पंद्रह, सोलह डिपेंड ऑन ड्राइव है, मल्टी ड्राइव मोड भी गाड़ी आपको देती है, तो उन पर भी डिपेंड करता है आप कौन से मोड में गाड़ी यूज़ कर रहे हैं एंड किस तरीके से आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं। एंड बात करें साइड प्रोफाइल की तो कुछ इस तरीके की यार अपनी पूरी प्रोफाइल आती है गाड़ी की। एंड पूरी गाड़ी ना यार फ्यूचरिस्टिक्स लगती है, चाहे फ्रंट प्रोफाइल हो चाहे साइड प्रोफाइल हो, अलॉय वगैरह हो, सारी जो चीज़ें हैं वो एकदम से फ्यूचरिस्टिक्स लगती हैं। एंड यहाँ पर अगर अलॉय वगैरह की बात करें तो आर सिक्सटीन के साथ आपको अलॉय मिलते हैं, डायमंड कट अलॉय हैं और इनका डिज़ाइन जो है कुछ हाइपर स्टाइल व्हील जैसा देखने में लगता है। ब्रिजस्टोन का टायर है, व्हील आर्च ग्लाइडिंग यहाँ पर मिल जाती है। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की हम बात करें तो 209 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, बेस्ट इन सेगमेंट हो जाता है यार ये। O R V M glossy finish के साथ टर्न इंडिकेटर के साथ आते हैं एंड ये side camera, door handle body coloured मिलते हैं। टॉप पर आपको रूफ रेल मिल जाएंगी एंड बी पिलर जो है आपको मैट फिनिश के साथ ब्लैक मिलता है।
एंड बात करें रियर प्रोफ़ाइल की, एंड कुछ इस तरीके की रियर की प्रोफ़ाइल आती है यार पूरी गाड़ी की। यहाँ पर आपको टाटा का लोगो मिल गया, रिवर्स पार्किंग कैमरा, Nexon की बैजिंग मिल जाती है, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, एलईडी टेल लैंप है। एंड यहाँ पर आपको रूफ माउंटेड वाइपर एंड जो वॉशर है वो यहाँ पर मिलते हैं आपको, रूफ माउंटेड है, बिल्कुल हाइड हो जाते हैं। यहाँ से आप देखोगे तो आपको बिल्कुल दिखाई नहीं देगा, इसमें आपको वाइपर भी मिलता है। एंड टॉप पर आप देखेंगे तो ग्लॉसी फिनिश के साथ shark fin antenna and integrated spoiler. And अब बात करें बूट वगैरह की, तो यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है बूट ओपन करने के लिए। एंड बूट कुछ इतना बड़ा आपको मिलता है, 350 लीटर का बूट स्पेस मिलता है Nexon के अंदर। एंड सीट जो है आप फोल्ड कर सकते हैं, पार्सल ट्रे रिमूव करने के बाद आपकी सीट फोल्ड हो जाएगी एंड आपका बूट और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा इन इमरजेंसी अगर आपको और कुछ सामान लाना है तो। एंड इधर आपको स्पेयर व्हील मिलता है जो आपको अलॉय के साथ नहीं मिलेगा, सिंपल रिम के साथ मिलेगा। हाँ, एंड are sixteen का ही आपको स्पेयर व्हील मिलता है। ऐसा नहीं है अदर ब्रांड्स की तरह कि आपको एक इंच छोटा मिलेगा। आर सिक्सटीन अगर गाड़ी प्रोवाइड कर रही है नॉर्मल टायर साइज़ तो आपको आर फिफ्टीन मिलता है स्पेयर व्हील, बट Nexon के अंदर आपको आर सिक्सटीन का ही टायर साइज़ मिलेगा। एंड अब चलें गाड़ी के अंदर, अंदर आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिलते हैं वो मैं आपको दिखा दूँ। एंड कुछ इस तरीके की की देखने को मिलती है आपको दोनों ही रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ, कीलेस एंट्री के साथ। यहाँ पर lock, unlock, follow me home lamp, boot open, ये कुछ ऑप्शन आपको की के अंदर देखने को मिल जाएँगे। एंड डोर अगर ओपन करें तो कुछ इस तरीके का यार इंटीरियर आता है पूरी गाड़ी का, काफ़ी ज़बरदस्त देखने में लगता है। ड्यूअल टोन इंटीरियर पूरी गाड़ी में आपको मिलता है। डोर अगर देखेंगे आप तो अगेन ड्यूअल टोन के अंदर डोर मिलते हैं। यहाँ पर आपको all power windows, door lock chrome के अंदर, O R V M electric adjustable and foldable का बटन यहाँ पर मिलता है। एंड यहाँ आपको कुछ स्पेस मिल जाता है, करीब आप एक लीटर की बोतल रख सकते हैं। स्पीकर वगैरह आपको चारों डोर्स में मिलते हैं, ट्विटर वगैरह आपको टॉप एंड में मिलेंगे। एंड इधर आपको एक अम्ब्रेला होल्डर मिल जाता है। एंड बात करें सीट की तो आपको driver seat six way adjustable मिलती है, बार बार आपको पंप करना होगा कुछ इस तरीके से। एंड फैब्रिक सीट मिलती है, टॉप एंड वेरिएंट में लेदर वगैरह आ जाता है, लेदर रैप, बट ये सेकंड टॉप है तो इसमें आपको फैब्रिक मिलेंगी। एंड हेडरेस्ट आपको हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं, ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों ही। एंड अब बैठे गाड़ी के अंदर। एंड स्टेयरिंग व्हील आप देखेंगे तो फ्यूचरिस्टिक सा स्टेयरिंग व्हील, बिल्कुल यार जैसी गाड़ी की लुक है। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलता है। एंड सेंटर में आप देखेंगे तो आपको लोगो वगैरह कुछ भी डिस्प्ले नहीं हो रहा है, इल्यूमिनेटेड लोगो मिलता है। जैसे ही आप इग्निशन वगैरह ऑन करते हैं यहाँ पर लोगो ऑन हो जाएगा, आई I mean mean, आ जाएगा। बट अभी मैं आपको नहीं दिखा सकता ऑन करके। गाड़ी की जो बैटरी वगैरह है वो डाउन है। लेफ्ट में इंफोटेनमेंट के कंट्रोल मिलते हैं एंड राइट में क्रूज कंट्रोल मिलता है।
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आपको फुल्ली डिजिटल देखने को मिलता है, बट इग्निशन की वजह से यार मैं आपको ऑन करके नहीं दिखा सकता। एंड यहाँ पर आपको एसी वेंट एंड इधर कुछ स्पेस मिल जाता है कि आप अपने खुले पैसे वगैरह या वॉलेट वगैरह आप यहाँ पर रख सकें। एंड सेंटर में अगर आप देखेंगे तो 10.25 इंचेस का एप्पल कारप्ले एंड्रॉयड ऑटो के साथ इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा। एंड डैशबोर्ड आप देखेंगे तो पूरा ड्यूअल टोन मिलता है। ये वाला पार्ट जो है वो आपको क्रीम कलर के साथ मिलता है एंड ये मैट फिनिश के साथ ब्लैक मिलता है। एंड ये एक और शेड आपको सेंटर में मिल जाती है। टॉप पर अगर आप देखेंगे तो I R V M auto dimming function के साथ आता है creative plus एस के अंदर। creative में आपको मैनुअल डिमिंग के साथ मिलता है। एंड ये H I V C panel अगर आप देखते हैं तो ये भी फुल्ली टच आता है, जैसे इग्निशन ऑन करेंगे यहाँ पर सारे कंट्रोल्स जो हैं वो शो हो जाते हैं। फुल्ली टच ही आपको मिलता है। बस ये टेम्परेचर वगैरह एंड फ़ैन वगैरह के लिए ये आपको मैनुअल मिलते हैं, दो बटन। एंड इधर आप देखेंगे तो आपको कुछ चार्जिंग पोर्ट मिल जाते हैं, एक यूएसबी पोर्ट है, एक सी टाइप है फाइव वोल्ट का एंड ट्वेल्व वोल्ट का एक ये आपको सिगरेट लाइटर मिल जाता है। ट्रांसमिशन की बात करें तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है, ऑटोमेटिक के अंदर भी गाड़ी आती है, करीब डेढ़ लाख रुपए कॉस्ट ज़्यादा करती है। अभी जो हमारे सामने है मैनुअल है तो इसकी जो कॉस्ट है बारह लाख बीस हज़ार एक्स शोरूम है। अगर आप ऑटोमेटिक पे जाते हैं तो एक लाख रुपए के समथिंग या डेढ़ लाख रुपए के समथिंग और आपकी कॉस्टली गाड़ी हो जाएगी। एंड यहाँ पर आपको मल्टी ड्राइव मोड मिलते हैं, इको स्पोर्ट सिटी। सिटी में बाय डिफ़ॉल्ट गाड़ी होती है, इको अगर आप यूज़ करते हैं तो गाड़ी की माइलेज बढ़ जाती है एंड पावर थोड़ी डाउन हो जाती है। स्पोर्ट अगर आप यूज़ करते हैं तो गाड़ी एकदम रॉकेट हो जाती है यार, बट माइलेज भी थोड़ी डाउन हो जाएगी। एंड इधर आप देखेंगे तो आपको टू कप होल्डर्स मिल जाते हैं एंड इधर कुछ और स्पेस मिल जाता है, यहाँ भी आप अपना कुछ कप वगैरह रख सकते हैं। बट हैंडरेस्ट वगैरह आपको सेंटर कंसोल के अंदर नहीं मिलता है इस वेरिएंट के अंदर। एंड ग्लव बॉक्स की अगर आप बात करें तो कुछ इतना बड़ा ग्लव बॉक्स आपको मिलता है, करीब 17 लीटर का कूल्ड ग्लव बॉक्स है। एंड इधर भी आपको टू कप होल्डर्स वगैरह, पेन होल्डर, आप पॉकेट वगैरह एंड कार्ड वगैरह होल्डर, ये कुछ इस टाइप के यहाँ पर यार ऑप्शन दिए हुए हैं ग्लव बॉक्स के अंदर भी, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड टॉप पर आपको sunroof भी मिल जाता है यार, इतना बड़ा नहीं है, प्रॉपर एसयूवी नहीं है, कॉम्पैक्ट एसयूवी है, तो आपको छोटा ही sunroof मिलने वाला है। एंड ये आपको कर्टेन जो है हाथ से मैनुअली बंद करना होगा। एंड sunroof आपका वॉइस असिस्ट के साथ आता है, आप वॉइस कमांड के थ्रू भी इसको ओपन कर सकते हैं। एंड आपको फोर एयरबैग मिल जाते हैं, इधर आपको एयरबैग मिल गया, यहाँ पर ये साइड कर्टेन वाला एंड सेंटर में एयरबैग, सॉरी फ्रंट में एयरबैग आपको मिल जाता है। तो सेफ्टी पर तो टाटा यार ज़बरदस्त काम करती है, फाइव स्टार होने के बाद भी आपको एयरबैग भी अच्छे खासे दिए हैं, तो नो डाउट सेफ्टी के मामले में तो इस गाड़ी में कोई इशू नहीं है। एंड अब चलते हैं सेकंड रो के अंदर। सेकंड रो में आपको क्या कुछ स्पेस मिलता है, क्या कुछ Feature मिलते हैं, वो मैं आपको दिखा दूँ।
एंड ये है भाई अपनी सेकंड रो। नी रूम की अगर हम बात करें तो आपको अच्छा खासा नी रूम मिल जाता है यार, किसी भी तरीके से आप रिलैक्स बैठ सकते हैं, कोई इशू नहीं है किसी तरीके का। एंड सीट इतनी चौड़ी है, इतनी कंफर्टेबल है कि आराम से तीन लोग बैठ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इन इमरजेंसी आप चार भी एडजस्ट हो पाएंगे। एंड यहाँ पर आपको रियर पैसेंजर के लिए रियर एसी वेंट वगैरह भी मिल जाते हैं। एंड रियर वाले जो हेडरेस्ट है ये आपको हाइट एडजस्टेबल मिलेंगे, हाइट अकॉर्डिंग आप अप डाउन एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी आपको आर्म रेस्ट वगैरह रियर वाली सीट पर कुछ भी नहीं मिलता है। एंड बात करें हेडरूम की, तो हेडरूम मैं आपको दिखा दूँ, रियर वाली सीट पर का करीब आपको इतना हेडरूम मिलता है, उसकी थोड़ी मेरे को कमी फील होती है कि हेडरूम आपको उतना ज़्यादा नहीं मिल पा रहा है। ये मे बी sunroof की वजह से हो सकता है, ये वाला पार्ट जो है ये sunroof इसके अंदर आता है तो इसकी वजह से भी कम हो सकता है, और गाड़ी की कुछ जो रियर वाली शेप है वो कुछ कोप वाली है तो उस वजह से भी आपका थोड़ा हेडरूम गाड़ी के अंदर कम है। बाकी और कोई दिक्कत नहीं है, चाहे वो शोल्डर रूम हो चाहे नी रूम हो, उसमें आपको कोई इशू नहीं है। बाकी थोड़ी हेडरूम थोड़ा कम है। तो भाई ये थी हमारे सामने Tata Nexon second top variant creative plus S ex showroom बारह लाख बीस हज़ार रुपये कॉस्ट करता है इस वेरिएंट का पेट्रोल के अंदर। फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ फोर एयरबैग के अंदर गाड़ी आती है। सेफेस्ट कार ये है इंडिया की। आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.
Yeah.